का दीन हमा ठ defenders के लिए ऑग कि हैं को इसकार हमारी एक कभर से जुड़ी है कैसे एक साथ चार लोगों को ब्लत शौल गना सकती है इसका एक अविशकार हो गया हुआ को इंडिया से कैसे जुड़ा यह आपको बताएंगे, मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि 20 लिटर मशीन आकर होती क्या है, जो लोग नहीं जानते, वो यह जान ले, करत्रिम सुषन करने के लिए, यानि ऑक्सीजन देने के लिए, जब आदमी ऑक्सीजन आराम से सांस नहीं ले पाता है, ऐसे ऑक्सीजन जूज रहे हैं, जो सीधे-सीधे फैपड़ों पर असर करता है, वो वाइरस, और उसके चलते, अलग-अलग लोग अनुमान लगा रहे हैं कि देश में 50,000 वेंटिलेटर मशीन की जरूरत है, लाखों मशीन की जरूरत है, खुद अमेरिका के पास 20,000 वेंटिलेटर मशीन लेकिन अब अमेरिका से एक बड़ी खबर आई है, एक लड़की है, इंडिया, उसकी मम्मी का नाम है, सारा फारिस डॉक्टर हैं, और साउथ कैरलोना यूनिवस्टी के जो मेडिकल स्कूल है, उससे चुड़ी हैं, और उसके पिता है रियान जो एक सॉफ्टर एंजीनियर है, यह जो उनका आविशकार है, वो FDA ने एप्रूवल कर दिया है, फेडरल ड्रग अड्मिस्टेशन ने सौमवार को किया है, और उसके बाद इंडिया नाम की जो रड़की है, वो काफी खुश है, हौवर्ड इंवस्टी में पढ़ती है, वो भी मेडिकल की पढ़ाई कर है, और उसने जिस तरह से खुशी अपनी जाहिर की है, इस इंडिया से हमारे देश से भले उसका कोई लेना देना हो नहो, लेकिन इंडिया ही नहीं, पूरी दुनिया के लिए ये ख़बर बाकई में बड़ी है, कि अगर एक वेंटिलेटर मशीन से कोई उपकरण जोड के चार अलग-अलग मरीजों को ऑक्सीजन दी जा सकती है, तो ये वाकई में बड़ी खबर है, दूसरी तरफ महिंद्रा एंड महिंद्रा के आनन्द महिंद्रा बड़ी तेजी से अपने वेंटिलेटर पर काम कर रहे हैं, अगर वो पिचतर सो रुपे में वेंटिलेटर उप